उत्तर पर्देश के बलिया जिले में नगरा के डाक बंगले में प्रेसवारता के दोरान कैलाश भीहारी सिंग सलेमपूर सासंद रवींदर कुश्वाह के प्रतिनी दी ने बताया कि हमारे सासंद अपने चेतर में इतना अच्छा विकास कर रहे है इसलिए बंपर वोटो से जी तो यह साथ ही यह भी बताया कि सासंद जी जैसे ही मंत्री बनेंगे सलेमपूर में विकास ही विकास होगा करना विए इसलिए सांसद प्रतिनी देर महने सांसद अनियोंपूर जी अभी हुए पिछेल लोकसवा चुनाओं में आपकी केंदर की नरेंद मोधी सरका के नेतिरुज में परचंद बहुमों से जीत होई है उसके बारा क्या कहना चाहेंगे मोधी जी के नितियों को देखकर सबकास सबकार जिगास एक नारा थास जनता जी मन बनागर बाढ़ी लगती डिल दिमाग से अस भी जीनयों को धरात्र प्रक्शोंि उस प्रकार से इस बार भी आपके जन्ता ने आपका साथ दिया है, तो क्या जिस प्रकास से नर्यन मुद्धी की नई सरकार बनते हैं, सभी मंत्री एक्षन में आगे, सभी कर्या तुर्म सुरू हो गए, तो क्या आपको भी लगता है कि आप भी इसे तरह कर पाएंगे अब जन्ता के लिए? जरूर कर पाएंगे, एक नारा था और तुट गया है, सब का साथ, सब का विकास दिस के नियता है, कि राश्टी एस्तर पर और अंतराश्टी एस्तर पर मजबूती के साथ भारत को आगे ले जाए है, जिस प्रकास से प्रतिपक्ष के नियता, अपनी राजदीती को भारते जनता पार्टी का है, विकास के सबसे बड़ी पार्टी है, इसको देखते हो यह विपर्च के लोग, विपर्च नहीं समय, जिस प्रकार से बलिया के पहचान बनाने वाले, चंद सेखर जी के बेटे, नीरत सेखर, अपनी पार्टी, खुद की पार्टी छोड़के भाज पर में सामिल होगा है, इसके अबर आप उस कहना चाहेंगे? जरू कहना चाहेंगे, आज जन्ये नीरत सेखर जी काम करने वाले बगती है, ऐसे पार्टी में थे जो परिवार की पार्टी है, और चंद सेखर जी एक विश्व के भी नयता रहे है, उनका भी नाम विश पारे थे, ये पार्टी ही वड़ी लुकतांती है, पार्टी एसमा काम करने को मुझे लेटिस्ट न्यूस देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूस चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूले और साथ ही डेली अप्डेट्स पाने के लिए बेल आइकन को प्रस करें